अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. आज हम आपके साथ शेयर करेंगे paneer tikka बनाने की रेसिपी जो बहुत ही डिलीशियस बनता है और ये बनाना कितना आसान है वो तो आप देखेंगे ही, तो आप पूरी वीडियो एंड तक देखिए। तो चलिए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो paneer tikka बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई ले लेंगे। कढ़ाई में हम टू टीस्पून के करीब ऑयल ऐड करेंगे। तो यहाँ पर जो है हमने मस्टर्ड ऑयल लिया है, यानी कि सरसों का तेल। तो जब कभी भी आप मस्टर्ड ऑयल यूज करें तो आप उसे पहले अच्छी तरह से हीट कर लें, तो उसके बाद आप कुकिंग करना स्टार्ट करें। तो ऑयल को हम पहले अच्छी तरह से हीट कर लेते हैं, उसके बाद हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। तो यहाँ पर जो है ऑयल अच्छी तरह से हीट हो चुका है, यानी कि गर्म हो चुका है, तो हमने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। इस स्टेप पे ऑयल में हम टू टीस्पून के करीब बेसन ऐड करेंगे और यहाँ पर हमें हाथों को बहुत ही फास्ट चलाना है क्योंकि ऑयल जो है काफ़ी हीट है, तो हमें गैस पर इसे ज़्यादा देर तक भूनना नहीं है। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। तो यहाँ पर मिर्च की क्वांटिटी जो है आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। वन टीस्पून ऐड करेंगे चाट मसाला, वन टीस्पून नमक ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून होममेड गरम मसाला ऐड करेंगे, फोर टीस्पून के करीब हम इसमें दही ऐड कर लेते हैं। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। वन पिंच जितना हम इसमें कलर ऐड कर देते हैं। कलर जो है पूरी तरह से ऑप्शनल है। तो यहाँ पर देखिए हम इसमें प्याज और शिमला मिर्च ऐड करेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर हमने दो प्याज लिया था और एक शिमला मिर्च लिया था जिसे हमने क्यूब में काट लिया है। दो सौ ग्राम हमने पनीर लिया था, पनीर को भी हमने बड़े बड़े क्यूब में काटा है। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसी में हम ऐड करते हैं आलू। आलू को हल्का सा हमने बॉईल कर लिया था। आलू को हमें पूरी तरह से गलाना नहीं है, वरना जब हम इसका टिक्का सेकेंगे तो वो फिर टूटने लगेगा। तो यहाँ पर सारे मसाले वगैरह जो है अच्छी तरह से कोट हो चुके हैं। तो अब हम इसमें स्मोकी फ्लेवर देंगे। तो उसके लिए हम बीच में इस तरह से एक प्याली रखेंगे। अब प्याली में हम चारकोल रखेंगे। चारकोल को हमने रेडी रखा था पहले ही। इसमें हम वन टीस्पून के करीब घी ऐड करेंगे। तुरंत लिड लगा देंगे ताकि स्मोक जो है बाहर ना निकले। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी तरह से इसमें स्मोक हुआ है। तो यहाँ पर देखिए हमने वही मसाला यूज किया है जिसकी वीडियो हम पहले अपलोड कर चुके हैं। तो इस तरह से जब हम मसाला बनाकर रेडी रखते हैं तो हम बहुत ही सारी डिशेस बना सकते हैं। इसकी लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो इसमें से हम टू टीस्पून के करीब मसाला लेंगे और हमने आपको बताया भी था कि ग्रेवी एक और सब्जियां अनेक। इस ग्रेवी से जो भी हम डिशेस बनाते हैं बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही लजीज बनता है। वैसे तो टिक्का में हमने पूरा मसाला ऐड कर दिया है, ये सिर्फ हम ग्रेवी के लिए मसाला ले रहे हैं। तो अब हम इसमें टू टीस्पून के करीब दही ऐड कर लेते हैं और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे।
तो यहाँ पर देखिए कितना क्रीमी सा इसका पेस्ट रेडी हुआ है। तो ग्रेवी के लिए मसाला रेडी है। चलिए वो हम टिक्का सेक लेते हैं। तो इसका स्मोक भी ख़त्म हो चुका है। प्याली को हम साइड करेंगे। एक बार और हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो इस टिक्के को अगर आप पैन में सेकना चाहते हो तो आप लकड़ी का स्टिक ले लें, बट हम इसे जो है गैस के ऊपर सेकेंगे। तो उसके लिए हमने ये लोखंड का स्टिक लिया है। आप इस तरह से स्टिक में लगाकर आप बारबेक्यू स्टैंड पे भी आप सेक सकते हैं, बट हमने इसमें चारकोल का स्मोकी फ्लेवर दे दिया है तो वैसे ही टेस्ट आएगा। इसी तरह से सारी सब्जियां और पनीर को लगाकर हम रेडी कर लेंगे। एक बार हम प्याज लगाएंगे, शिमला मिर्च लगाएंगे, उसके बाद हम पनीर लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने सारा टिक्का रेडी कर लिया है। तो अब बारी आती है टिक्का सेकने की। तो उसके लिए यहाँ पर देखिए गैस गंदा ना हो तो हमने फॉइल पेपर चारों तरफ लगा दिया है। तो स्टिक को हम इस तरह से घुमाते हुए टिक्के को अच्छी तरह से सेकेंगे ताकि चारों तरफ ही अच्छी तरह से ड्राई हो जाए। जो हमने इसके ऊपर मसाले कोट किए हैं वो मसाले जो है काफ़ी अच्छी तरह से भून जाए और एकदम ड्राई हो जाए। तो आप इस तरह से टिक्का बनाकर ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसी तरह से हम बाकी के सभी टिक्का सेक कर रेडी कर लेंगे। गैस के दूसरे बर्नर पर जो है हम मसाले रेडी कर लेते हैं। तो जिस कढ़ाई में हमने टिक्का रेडी किया था उसमें थोड़े मसाले लगे हैं, तो उसी में हम ग्राइंड किया हुआ मसाला ऐड कर देंगे। इसमें हम वन टीस्पून के करीब ऑयल ऐड करेंगे, थोड़ा सा फूड कलर डालेंगे कलरफुल के लिए। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए लो फ्लेम पर हम तीन से चार मिनट के लिए कवर करेंगे। तो यहाँ पर जो है चार मिनट हो चुका है मसालों को भूनते हुए। चलिए एक बार हम मसाला चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो है मसाला पूरी तरह से रेडी हो चुका है। ऑलरेडी तो मसाला जो है हमारा पका हुआ था, बट हमने इसमें जो दही और थोड़े मसाले जो लगे थे कढ़ाई में उसे हमें भूनना था, तो काफ़ी अच्छी तरह से भून चुका है। तो इस स्टेप पे हम इसमें इस तरह से टिक्का निकालते जाएंगे और ग्रेवी में ऐड करते जाएंगे। अगर आपको सिर्फ टिक्का बनाना है तो टिक्का बनाकर आप सिर्फ सर्व कर सकते हैं, आपको ग्रेवी बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बट यहाँ पर जो है हम paneer tikka gravy बना रहे हैं जो बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही लजीज बनता है। आप लोग इस मेथड को फॉलो करते हुए एक बार ट्राई करें। और जो हमने ग्रेवी की वीडियो अपलोड की है, ग्रेवी एक और सब्जियां अनेक, वो रेसिपी आप ज़रूर देखें। तो ग्रेवी रेडी रहता है तो हम इस तरह से कई सारी डिशेस रेडी कर सकते हैं हमारे गेस्ट के लिए। चलिए हम इसे लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए कवर करेंगे।
तो यहाँ पर जो है पाँच मिनट हो चुका है और आप देख सकते हैं मसाला काफ़ी अच्छी तरह से इसकी भुनाई हुई है और बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है paneer tikka से। इसके पहले हमने Paneer Lababdar की भी वीडियो अपलोड की है हमारे चैनल पर, आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन डिश है। तो चलिए इस स्टेप पे हम गैस की फ्लेम को बंद करते हैं और हम इसे डिश आउट करते हैं। आप इसे गर्मा गर्म रोटी के साथ खाएं या फिर चावल के साथ, बहुत ही टेस्टी लगता है। जब आप घर में इस तरह से नई नई डिशेस ट्राई करेंगे तो लोग रेस्टोरेंट वगैरह जाना भूल जाएंगे और यकीन माने बहुत ही लोग खाना पसंद करेंगे। तो आप लोग इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, फैमिली के साथ एंजॉय करें और हमें भी दुआओं में याद रखें। I hope कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। तो गाइस अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching guys.